हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो आज हम एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बात करेंगे जिन्होंने कुछ ऐसा काम किया है जो आज के समय में कोई भी करना नहीं चाहता। तो आज लगभग जब हर एक व्यक्ति को नौकरी की तलाश है और अधिकांश को तो सरकारी नौकरी की तलाश है, ऐसे दौर में हरीश धनदेव ने सरकारी नौकरी छोड़कर अपने जीवन को एक अलग लक्ष्य दिया और उसे पूरा भी किया। आइए जानते हैं उनके संघर्ष और सफलता का सफ़र। हरीश का जन्म जैसलमेर से 40 किलोमीटर दूर एक छोटे से गाँव में उन्नीस सौ नवासी यानी 1989 में हुआ था। उनके पिता रूपाराम धनदेव राजस्थान में चीफ इंजीनियर के पद से रिटायर हुए थे। अपने पिता की ही तरह हरीश ने भी इंजीनियरिंग की पढ़ाई की और उन्होंने सिविल इंजीनियरिंग से जयपुर से बीटेक की डिग्री ली। फिर दिल्ली के एक कॉलेज में एमबीए के लिए एडमिशन लिया, लेकिन बीच में ही जैसलमेर नगर पालिका में उन्हें जूनियर इंजीनियर की नौकरी मिल गई। नौकरी सरकारी थी, इसलिए एमबीए छोड़कर वह नौकरी करने निकल पड़े। पर वह कुछ बड़ा और कुछ अलग करना चाहते थे, इसलिए मात्र छः महीनों में ही उन्होंने वो सरकारी नौकरी छोड़ दी और एग्री एग्रीकल्चर यानी खेती से जुड़ने का निश्चय किया। पर किस चीज़ का उत्पादन करें यह उनकी समझ में नहीं आ रहा था। यह उनके लिए एक प्रश्न था कि खेती करना चाहते हैं बट किस चीज़ की खेती करें। एक बार वह एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी गए थे, जहाँ से उन्हें एलोवेरा की खेती करने का विचार आया। तो सबसे पहले उन्होंने अपनी एक कंपनी, एग्रीकल्चर कंपनी शुरू की, जिसका नाम है नेचुरेलो एग्रो। अपनी इसी फर्म के अंतर्गत बीकानेर से पच्चीस हज़ार एलोवेरा के प्लांट खरीद कर लेकर आए वो, और उन्होंने दस बीघा ज़मीन से खेती शुरू की। पर शुरुआती समय में उन्हें असफलता ही मिली। उनके पास कोई खरीदार नहीं थे, उनका खर्च तक नहीं निकल रहा था। लोगों ने उनके इस निर्णय को मूर्खतापूर्ण भी बताया, पर उन्होंने इन बाधाओं को पार करके रास्ता तलाशना शुरू किया और अपनी मार्केटिंग खुद ही शुरू की और पतंजलि से संपर्क किया, पतंजलि ब्रांड से संपर्क किया। तो पतंजलि के प्रतिनिधि उनसे मिलने आए और उनकी मेहनत और दृढ़ निश्चय की जीत हुई। आज पतंजलि जैसे बड़े ब्रांड को सबसे ज़्यादा एलोवेरा बेचने वाले सप्लायर हरीश धनदेव ही हैं और आज वह 120 एकड़ ज़मीन पर एलोवेरा, सहजन, अनार और जैतून का उत्पादन कर रहे हैं और उनकी कंपनी नेचुरेलो एग्रो, जिसका टर्नओवर आज के समय में ढाई करोड़ से भी ज़्यादा है। और सिर्फ देश में ही नहीं, विदेशों में भी, जैसे ओमान में भी बड़ी मात्रा में एलोवेरा सप्लाई करते हैं हरीश धनदेव। और अपनी सफलता से उन लोगों को गलत भी साबित कर रहे हैं जिन्होंने सरकारी नौकरी छोड़कर खेती करने के फैसले को मूर्खतापूर्ण बताया था। तो आपको उनके बारे में जानकर कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.